नू से विदायक चोधरी आफ्ताव एहमद ने ब्रिस्पतिवार को जिले लगुसाची वाले नू पर किसानों के लिए विदोत परदर्शन किया उन्हाने बारिश के कारण खराब हुई फसल और पानी निकासी कराने के मांग सरकार और प्रशाशन से की एडिसी को दिये ग्यापन में आफ्ताव एहमद ने मांग की है कि जिले में हुई बरसाथ से खेतों में पानी भर गया है और उनसे फसले खराब हो गई है इसलिए पानी निकासी का प्रबंद किया जाए और स्पेशल गिर्दाव रिकर्प किसाने को मौफजा दिया जाए आप देख सकते हो तीन पिर्शी के जो काले खानून थे उनको भी इस सरकार में सही माना था और किसानों ने साथ सो पिसानों ने जब अपनी पुर्बानी आहूती दे दी उस संगर्ण में जब जाके इस सरकार की नींद भुली थी और इन्होंने मजबूर होके उस काल कानून को वापिस लिया यमनगर के सिविल अस्पताल में आज फादर अफ सर्जरी महारिशी सुशुत की मूर्ती का नावरण किया गया मूर्ति का नावरन कर विधाय गंज शामदा सरोडा ने कहा कि ये बहुत ही अच्छी बात है कि जिने फादर और सरजरी कहा जाता है महारिशी ने सरजरी का प्रचलन शुरू किया था उन्होंने बताया कि उन्ही के बदोलत आदूने की युग में सरजरी के द्वारा अनेक रोगों का निदान किया जाता है आज महरशी शुषू जी महराज जो सरजरी के जनोंने सरजरी का प्रचलन किया सरजरी का विक्ति के जीवन में क्या महत्व है किस परकार सर्जिरी के दवारा अनेक रोगों का निधान किया जासकता है ये उन्होंने स्थापित किया और सर्जीकल अपरेशंस चुरू करके लोगों का स्वास्तय कैसे ठीक रह सकता है इसके बारे में उन्होंने जानकारी दी आज उनकी प्रतिम का अन опыт करके मिंदर कुमार ये अगरवाल के द्वारा ये सारा कुछ कुछ कुपलम्द करवाया गया है हम उनको समर्ड़ मी कर रहे हैं और उन्नों ने जीवन में जो मुल्ले स्तापित किये बजली निगम के करमचारियों ने एक बाद फिर से हरताल पर जाने का निडिने ले लिया है लमबिट मांगो को लेकर निगम करमचारियों ने दादरी में धरना देते हुए रोश परदशन किया और इस दोरान हरताल को लेकर रनीती भी बनाई साथ ही अल्टिमेटम दिया कि अगर सरकार ने उनकी मांगों को अंदेखा किया तो हर्ताल अनिशित कालीम भी हो सकती है पर दशनकारिय ने बताया कि 12 सुत्रिय मांगों को लेकर 22 वर्बरी को वे हर्ताल पर जाएंगे और जरूरत पड़ितर दूसरे विभागों का साथ भी लेकर 23 और 24 वर्बरी को भी हर्ताल कर सकते हैं द्रातल पर लागों नहीं हुए कि उलासवासन आसवासन और आसवासन लाला लाजपतराय की जन्तिपार योजित कारेकरम के दुरान भाजपा के पोर मंत्री कविता जैन ने कॉंग्रिस को कट घरे में खड़ा कर दिया और उन्हों ने कहा कि कॉंग्रिस ने देश की आज़ादी में शहीद हुए लाखों लोगों के इतियास को छुपाने का काम किया है मैं कविता जैन ने शिक्षा के मामले में हर्यान सरकार द्वारा के जारहे कारे की सराना की कविता जैन ने कहा कि लारा लाजफतराई ने देश की अजादी के लिए अपना बलिदान दे दिया था यही नहीं देश की अजादी के लिए लाखो लोग शहीद हुए लेकिन कॉंग्रेस पार्टी ने उनकी शहादत को छुपाने का प्रयास किया है अजादी का अमरित महसब बना रहे हैं और इन 75 सालों में जहां आज हम भारत माता की जै के नारे खुले आम लगाते हैं एक समय असा था कि अगर हम भारत माता की जै के नारे लगाते थे तो हमें यातनाई सहर करनी पड़ती थी आज अजादी का हम्रित महसब खाली रोहतक में नहीं, हर्यानन में नहीं, पुरे हिंदुस्तान के इंदर मनाये जा रहा है साथियों, इस हम्रित महसब का मनाने का उदेश्य यही है कि ऐसे हजारों लाखों, हमारे शहीद, हमारे वीर, सैनिक, जिसको अगर हम सैनिक शक्त कहें, शहीद शक्त कहें, तो कोई अतिश्य युक्ती नहीं होगी, कि जिनको हम जानते नहीं इस मन्द से बहुत बार बाते आई, और ये हम भी जानते बहाद्रुगर में बिजली करमचारियों अपने मांगों को लेकर एक बार फिर्ट से परदशन किया HSEB Workers Union के बैनर तले करमचारियों ने बिजली कारेले के सामने सरकार के खिलाव जमकर नारेबाजी की और जल्द से जल्द मांगे पूरी करने की मांग की करमचारियों का कहना है कि पिछले लंबे समय से कच्चे करमचारियों को पक्के करने रिस्क अलाउंस को देने और करमचारियों को मुफ्ट विजली यूनिट देने की मांग कर रहे हैं करमचारियों की काफी लंबित डिमांडे हैं कटियों वगर है कि भी आदमी उससे बंद जाएगा हो तो अपने घर पिलीज हो पाएगा सरकार इतनी ज़्याद है तो इसकी कोई अदमी है उसके दिरोद जोरू हमारी सेंक्टर कांसिल ने 22 तारीक को एजसे से भी वर्कर डूरियन की और 23-24 को राश्टर राप्य अड़ता करने का फैसला लिया है जिसी के तहट यह जो आज का प्रोग्राम है सब्यूर्ट सेतर का है और आप देख रहे हैं सत्य हबर सत्य सटीक बेबार